Subscribe now and press the bell icon. Never miss an update.
Welcome to my channel syseducationera. आज के इस वीडियो में हम डिस्कस करने वाले हैं NCERT text book class twelfth unit four chemical kinetic के एग्जाम्पल। आज इस वीडियो में पूरा एग्जाम्पल हम सब सॉल्व कर देंगे। अगर आपको पूरे एग्जाम्पल आज चाहिए तो प्लीज़ वीडियो को पूरा देखें और मैंने बेस्ट वे में पॉसिबल में सॉल्यूशन दिया है। अगर आपको फिर भी कोई डाउट है तो प्लीज़ मुझे आप मैसेज कर सकते हैं। Whatsapp Group की लिंक नीचे है डिस्क्रिप्शन बॉक्स में, वहाँ से आप ज्वाइन हो सकते हैं और मुझे मैसेज कर सकते हैं। और आपको कोई भी Study Material चाहिए तो उसके लिए मेरी वेबसाइट पे विजिट करें W W dot syseducationera dot blogspot dot com. आपको प्रीवियस ईयर पेपर, गुजकेट के पेपर, बोर्ड के पेपर, क्वेश्चन बैंक सब कुछ मिल जाएगा वहाँ पे। तो चलिए आज के वीडियो का शुरू करते हैं। Number one, the decomposition of N two O five in C C L four at three hundred eighteen Kelvin has been studied by monitoring the concentration of N two O five in the solution. कुछ पता नहीं चला, सही बात ना। अभी ये लाइन बाय लाइन पूरा आपको हिंदी में समझाता हूँ, आपको समझ में आ जाएगा। ये थोड़ी लैंग्वेज भी हार्ड है। Initially the concentration of N two O five is two two point three three mole per litre and after one eighty four minutes it is reduce to two point zero eight mole per liter. The reaction takes place according to the equation 2N2O5 gives at 4 mole of N2O plus O2. Calculate the average rate of reaction in the terms of hours, minute and second, what are the rate production, rate of production of N2O5 during the period. तो पहले मैं आपको हिंदी में समझा देता हूँ कि क्वेश्चन में पूछा क्या है और हमको कौन सी वैल्यू दी गई है। बोला गया है कि एन टू ओ फाइव का डिकम्पोजिशन होता है सी सी एल के साथ, टेम्परेचर है थ्री हंड्रेड एटीन केल्विन। यह पूरा एक केस सेंसिटिव स्टडी है जो मॉनिटर पे monitoring solution concentration of N two O five में उस सॉल्यूशन में किया गया है। तो पहले देखा गया है कि initially concentration of N two O five two point three three mole per litre है, मतलब जब रिएक्शन चालू हुआ ना तब two point thirty three mole per litre पे है। आफ्टर वन एट्टी फोर मिनट, देखो यहाँ पे मिनट पूछा गया है, मिनट पहले ही नीचे मिनट में है, तो one eighty four minute reduce, one eighty four minute के बाद it is reduce to two point zero eight mole per litre. मतलब वन एट्टी फोर मिनट के बाद वो इनिशियली टू जो टू पॉइंट थ्री थ्री था वो टू पॉइंट जीरो एट में कन्वर्ट हो गया, उतना कम हो गया। तो जो रिएक्शन जो हुआ वो ओवरऑल बाद में दिया कि two N two O five gives out four N two plus O two. सब गैस में, इसलिए गैस नहीं बोल रहा हुआ।
अब बोला गया है कि एवरेज रेट फाइंड करें इन टर्म्स ऑफ, देखो पहले यहाँ पे मिनट में ना, आवर्स में भी है, मिनट में फाइंड करना है और सेकंड में, तो ये आपको ध्यान रखना होगा। और बोला कि what is the production of N two O five during this period, मतलब ये जो भी रिएक्शन हुआ लेबोरेटरी में तो at the end of the reaction की प्रोडक्शन कितना हुआ वो हमको पूछा गया है। तो देखते हो आपको पहले जो वैल्यू है वो हम फाइंड कर देते हैं, फाइंड नहीं सॉरी जो वैल्यू है वो नीचे लग-, लिख देते हैं। तो ये रिएक्शन लिखेंगे पहले तो two N two O five plus sorry two N two O five gives at four N O two plus O two. अब आर इनिशियली पता गया, इनिशियली बोला गया कि R zero is equal to two point three three mole per mole per litre, R T is equal to two point zero eight mole per litre, delta T is equal to one eighty four minute, R average is equal to dash. तो इतना दिया गया है हियर। अब R average is equal to minus half delta N two O five upon delta T. ये हमको रेट कॉन्स्टेंट निकालना आता है। हम खाली आपने ये वीडियो नहीं देखा तो वो भी आप हमारे चैनल के प्लेलिस्ट में जाके आपको देख सकते हैं। अब rate average is equal to minus half. अब आप पूछोगे हाफ कैसे आया, देखो यहाँ पे प्रोडक्ट रिएक्टेंट साइड पे two mole of N two O five use किया गया है, तो हमको जब भी हम रेट लेंगे तो हाफ करना पड़ेगा, क्योंकि हमको हम इंटरेस्टेड है वन मोल में कितना है, टू मोल का नहीं, तो हमको डिवाइड बाई टू करना पड़ेगा। Therefore rate average is equal to minus half delta N two O five upon delta T. अब R average is equal to minus half two point zero eight minus two point three three upon one eighty, sorry one eighty four है, यहाँ पे थोड़ी स्पेलिंग आपको नहीं दिखेगी, वन पॉइंट एट फोर है। तो is equal to six point seven nine into ten S to minus four, ये हमारा आ गया वैल्यू। तो हम R average is equal to, अब हमको मिनट में चाहिए, तो R average is equal to G six point seven nine into ten S to minus four upon sixty is equal to one point three, one point one three into ten S to minus five mole per litre second. अब फॉर आवर, तो वन आवर में होते हैं सिक्सटी मिनट इंटू सिक्सटी मतलब थ्री सिक्स जीरो जीरो सेकंड, तो डिवाइड हम कर देंगे for one hour is equal to R is equal to one point one three into ten S to minus five upon one upon three six zero zero hour. तो R is equal to one point one three into ten S to minus five into three six zero zero, तो is equal to four point zero seven into ten S to minus two mole per litre inverse hour inverse. तो कुछ नहीं, खाली divide by one three three zero one three six double zero किया है, कुछ है नहीं। अब number two, calculate the overall reaction, sorry calculate the overall order of reaction which has the rate constant, sorry rate expression R rate is equal to K A raise to half B raise to three by two. Number two, R rate is equal to K I raise to three by two B raise to minus one.
तो रेट हमको पता है, ऑर्डर ऑफ रिएक्शन है R X uh sorry X plus Y. तो जो भी ऊपर दिया गया है न्यूमरेटर मतलब जो तो ऊपर तो उसको सिंपली एडिशन करना है। तो नंबर वन में rate is equal to K A raise to R B raise to Y, therefore order is equal to X plus Y is equal to one by two plus three by two, तो four by two that is equal to two. तो वो है second order reaction, order is equal to two. अब न B rate is equal to K A raise to X B raise to Y, तो उसका एक्स प्लस वाई होगा, तो यहाँ पे माइनस वन है तो माइनस हो जाएगा three by two minus one is equal to half, therefore rate of reaction is equal to half. अब काफ़ी बच्चे मतलब मेरे जूनियर कमेंट करते हैं कि ये पूरा लोगो क्यों आपने और ये लोगो क्यों यहाँ पे पेस्ट किया है और वाटर मार्क pdf में, क्योंकि कॉपीराइट ना हो, कोई मेरे, मेरे कंटेंट को यूज़ ना करे, इसलिए मैंने हर पेज पे एक एक वाटर मार्क ऐड किया है और मेरा लोगो चैनल का, क्योंकि मैं नहीं चाहता कि मेरी मेहनत की वजह से कोई और फ़ायदा उठाए। मतलब आपके लिए तो पूरा कंटेंट फ्री है, आप शेयर कर सकते हैं, उसमें कोई प्रॉब्लम नहीं, पर कोई दूसरा क्रिएटर यही वीडियो कॉपीराइट कर दे तो वो मुझे नहीं ठीक लगेगा, क्योंकि पूरा मेहनत मैं करता हूँ और क्राइटेरिया कोई और ले जाए वो मैं बर्दाश्त नहीं करूँगा। अगर आपको Whatsapp Group में ज्वाइन होना है तो आप हो सकते हो, उसकी लिंक भी डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दी गई है। अब नंबर फोर, देखो यहाँ पे मुझे पता है कि बहुत बड़ा लोगो बना दिया है क्योंकि ये पेज इतना ही है, तो मैंने पूरा वाइट तो नहीं छोड़ सकता, इसलिए मैंने ये लग दिया, ये लगा दिया। Number four, identify the reaction order from each of the following rate constant. ये आपका वी एस क्यू में आएगा, कुछ भी करना नहीं है, खाली एक ट्रिक है। K is equal to two point three into ten S to minus four litre mole inverse second inverse. हमको पता है कि जब भी ये litre mole inverse second inverse मतलब सेकंड ऑर्डर, तो ये पूरा हो गया सेकंड ऑर्डर। और number two, K is equal to three into ten S to minus four second inverse, तो S inverse represent first order. तो ये आपके वी एस क्यू में आ सकता है अगर आप cbse बोर्ड से बिलोंग करते हो, और, और गुजरात बोर्ड में तो एम सी क्यू आएगा। तो आपको सॉल्व करने की भी ज़रूरत नहीं है, आपके जेई और नीट में भी सिंपल ऐसा होता है, आपको फोर मार्क पूरा मिल जाएगा। खाली आपको यूनिट लर्न करनी होगी कि कौन सा ऑर्डर ऑफ रिएक्शन में कौन सा यूनिट आता है। अब number five, the initial concentration of N two O five in the following first order reaction, N two O five gives up two N two plus half O two was 1.24 into ten raised to minus 2 mole liter inverse at 318 Kelvin. The concentration of N two O five after 60 minutes was 0.20 into ten raised to minus 2 mole liter inverse. Calculate the rate constant of the reaction at 398 Kelvin. नहीं, 318 है, सॉरी, 318 केल्विन। तो देखो मैं पहले समझा देता हूँ कि एक रिएक्शन दिया गया है N two O five gives two N two N O plus half O two.
उसका आर मतलब कि वो दिया गया है, क्या बोलते हैं, इनिशियल रेट आर दिया गया है आर जीरो, तो one point two five into ten to minus two mole litre inverse. Temperature दिया गया है थ्री हंड्रेड एटीन केल्विन, टाइम दिया गया है change in time delta T is equal to sixty minute, R total is equal to zero point two into ten to minus two mole litre inverse. तो बस हमको खाली रेट कांस्टेंट फाइंड करना है एट थ्री हंड्रेड एटीन केल्विन। देखो यहाँ पे तो ये क्वेश्चन में ठीक है कि टेम्परेचर चेंज नहीं किया है, बाकी दूसरे वाले आगे वाले क्वेश्चन में आएगा कि टेम्परेचर अलग अलग फाइंड करना है, तो हमको टी की वैल्यू अलग रखनी पड़ेगी। देयरफॉर हमको पता है कि फर्स्ट ऑर्डर रिएक्शन का फॉर्मूला है R K is equal to two point three zero three upon T log of R zero by R T. तो K is K is equal to two point three zero three three upon T की value sixty log of R zero one point two four into ten raise to minus two, R total zero point two into ten raise to minus two, तो is equal to two point three zero three upon sixty log of zero point seven nine five two seven nine two five. ये पूरा कट हो जाएगा, ये आपको zero point seven nine two five, खाली सिंपली मैथ कैलकुलेशन है। तो therefore R is equal to two point three zero three upon sixty into zero point seven nine two five is equal to three point zero four into ten raise to minus two minute inverse. तो हम ये लिख सकते हैं zero point zero three zero four minute inverse. ये आप, आपका फाइनल आंसर है। अब नंबर सिक्स, आप चाहे तो वीडियो को पॉज करके लिख भी सकते हैं, पर इसकी पीडीएफ आपको ऐसा करने की ज़रूरत नहीं है। मैंने इसकी पीडीएफ नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दी है, तो आप वहाँ से अपना टाइम निकाल के आप लिख सकते हैं। कोई भी जल्दबाजी मत कीजिए, आप खाली अभी मेथड को समझिए। अगर आपको एक बार में तो समझ में नहीं आएगा, वो मुझे भी पता है, क्योंकि मैंने भी चार पाँच बार सीखा था, इस बाद में मुझे आया है। तो आप भी ये वीडियो चार पाँच बार देख सकते हैं अगर आपको कोई आपको सीखना हो तो। आपको एक बार में समझ में आता है तो अच्छी बात है, और नहीं आता तो भी टेंशन मत लेने का, क्योंकि ये थोड़ा कॉन्सेप्ट ही थोड़ा हार्ड है। अब number six, the following data were obtained during the first order thermal reaction decomposition of N two O five. इस चैप्टर में एन टू ओ फाइव को ही रिएक्शन बहुत करते हैं, पता नहीं इन लोग को क्यों मज़ा आता है। At constant volume two N two O five gives out two N O two, two N O four plus O two. तो यहाँ पे पूरा क्वेश्चन में दिया गया है, तो ये टेबल आपको कॉपी पेस्ट नहीं मारना है। At time is equal to zero, total pressure ये हंड्रेड पे, ओके। अब हमको कैलकुलेट द रेट कांस्टेंट है, मतलब ये ये रिएक्शन से आपको रेट कांस्टेंट फाइंड करना है। तो पहले तो मेथड क्या है कि आपको जो भी इक्वेशन दिया है वो आपको एज इट इज लिख देना है। Two N two O five gas gives two N two O four plus O two. तो एट आर जीरो मतलब initial R zero is equal to P zero is equal to point five atmosphere ये दिया गया है, तो N two O five zero होगा और ओ टू जीरो होगा, क्योंकि रिएक्शन चालू नहीं हुआ तो प्रोडक्ट तो बनेगा नहीं। Therefore R zero is equal to P zero is equal to zero point five atmosphere.
अब टू एक्स है क्योंकि यहाँ पे टू मोल है तो प्रोडक्ट भी डबल बनेगा, टू एक्स पर यहाँ पे ओ टू का एक्स है। फिर से समझाता हूँ, रिएक्टेंट पे two N two O five है, therefore two moles of X. अभी जब भी रिएक्शन होगा तो टू मोल बनेगा for product two N two O five, तो यहाँ पे भी टू एक्स बनेगा पर ओ टू सिंगल है तो एक्स बनेगा। तो पी डैश मतलब इनी पी फाइनल, तो P zero minus two X, ये वन माइनस टू, यहाँ पे टू एक्स और टू एक्स, क्योंकि प्रोडक्ट कभी भी बन, प्रोडक्ट हमेशा बनता है इसलिए पॉजिटिव होगा, कभी प्रोडक्ट कम नहीं होता है। Therefore P T is equal to P zero minus two X plus two X plus X, ये चारों को प्लस कर दिया तो पी जीरो प्लस एक्स, यहाँ पे आपको ये मिल गया। कुछ नहीं, मैंने सिंपली, सिंपली एडिशन ही किया है। देयरफॉर पी टोटल कौन हमको दिया गया है zero point five one two is equal to point five plus X, therefore X is equal to point five one two minus zero point five, therefore X is equal to zero point zero one two atmosphere. कुछ नहीं, मैंने खाली सिंपली फाइव किया है, एल एच एस से आर एच एस में घुमा के। तो also P dash is equal to, हमने अभी देखा ना P dash is equal to P zero minus two X है, हमको एक्स की वैल्यू मिल गई। Therefore P dash is equal to P zero minus two X, तो पी जीरो की वैल्यू जीरो पॉइंट फाइव है और X zero point zero one two, तो माइनस टू एक्स है तो two into zero point zero one two, therefore P dash is equal to zero point five minus zero point zero two four, P dash is equal to zero point four seven six atmosphere. तो अब हमको पता है ये वैल्यू मैंने वो वीडियो में बताया था जब भी फिजिकल chemistry का रिवीजन किया था कि एक important formula on the way है, K is equal to 2.303 upon T log of P0 upon P dash. Therefore K is equal to 2.303 upon 100 log of P0 क्या है 0.5 upon 0.476 is equal to 2.303 upon 100 log of 1.063. Therefore K is equal to 2.303 upon 100 into 0.0214. Therefore K is equal to, देखो यहाँ पे लॉग 1 की वैल्यू 1.063 आपको फाइंड करना आता होगा तो मैंने डायरेक्ट लिख दिया है 0.0214. Therefore K is equal to 4.96 into ten to minus four second inverse. अब number 7, a first order reaction is found to be to have a rate constant K is equal to K is equal to 5.5 into ten raised to minus fourteen second inverse, क्योंकि ये फर्स्ट ऑर्डर है इसलिए हमेशा टाइम में आएगा, इसलिए सेकंड है, उसकी यूनिट से टाइम में होगी। तो find the half life of the reaction. T F is equal to dash K is equal to five point five into ten to minus fourteen second inverse. अब हमको पता है T F is equal to zero point six nine three upon K, Is equal to zero point six nine three upon five point five into ten raise to minus fourteen is equal to zero point one two six into ten raise to minus four into ten raise to fourteen is equal to one point two six into ten raise to thirteen second. ये कुछ था नहीं, खाली एक फॉर्मूला था, आपको वन मार्क में आ सकता है या गुजरात बोर्ड में एमसीक्यू पूछा जा सकता है, ये टू मार्क में नहीं आएगा। अब ये इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, टू मार्क में आने के चांस है अगर कोई भी आप कोई भी बोर्ड से हो, ये इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। नंबर एट, सो दैट, अब नंबर एट पे आते हैं। So that in a first order reaction time required for completion of 99% is 10 times of the half life of, of the reaction. तो बोला गया है कि हमको शो करना है कि T F is equal to ten into sorry T ninety nine point nine percent is equal to ten into T F. ये पूरी बुक में खाली पूरे चैप्टर में दो ही क्वेश्चन है और दोनों इंपॉर्टेंट है। आपको एक, एक ही मेथड आ गए तो दूसरे पचास भी देंगे आपको, तो कोई प्रॉब्लम नहीं होगा। तो हमको देखो प्रूव करना है और काफ़ी इंपॉर्टेंट सम है। T ninety nine percent is equal to ten into T F, ये प्रूव करना है। हमको पता है कि रेट का रिएक्शन क्या होता है फर्स्ट ऑर्डर के लिए, के इज इक्वल टू, हमको ऐसे तो बोला है कि T is equal to two point three zero three upon K is equal to two point three zero three upon K log of R zero upon R T, ये हमारा स्टैंडर्ड इक्वेशन है। अब पहले हम फाइंड करें कि टी नाइन्टी नाइन परसेंटेज कितना होगा इससे, तो टी पहले तो इसके लिए आर टोटल चाहिए, therefore R total is equal to hundred minus ninety nine point nine into R zero upon hundred, तो zero point one upon hundred R zero, तो ten raise to minus three R zero, ये पहला स्टेप। आपको अब आर टी निकलना तो आता ही होगा, इसलिए मैं ज़्यादा डिटेल में नहीं जाता हूँ। अब T ninety nine is equal to two point three zero three upon K log of R zero upon R T, R T की जगह पे हम रख देंगे ten raise to minus three R zero, therefore R T is equal to ten, ये तो पहले का ही है, तो R, R zero R zero cut minus three से ऊपर थ्री में, therefore T ninety nine point nine is equal to two point three zero three upon K log of ten cube. अब आपको पता है कि लॉग में ऊपर पावर आता है तो हम नीचे ले लेते हैं तो थ्री लॉग टेन, अब टेन का तो वन है तो three into one is equal to three is equal to two point three zero three upon K into three, therefore T ninety nine percent is equal to six point nine zero nine upon K. ये हमारा पहला इक्वेशन। अब T half is equal to zero point six nine three upon K, ये तो हमने प्रूव किया है पहले से, तो बस ये दूसरा इक्वेशन। तो compare dividing one by two respectively, तो T ninety nine by nine upon T ten sorry T half is equal to six point nine zero nine upon K into K upon zero point six nine three, therefore T ninety nine point nine percent is equal to ten into T F. ये हमारा फाइनल आंसर है। आई होप आपको पूरा समझ में आ गया होगा।
अब number nine, Number 9, hydrolysis of methyl acetate in aqueous solution has been studied by titrating the liberated acetic acid against sodium hydroxide. The concentration of the ester at different time is given below. यह डिफरेंट वैल्यू दी है जीरो पे, time is equal to zero, thirty second, sixty, ninety. ये कॉन्सेंट्रेशन पर मोल दिया है। So that it follows the pseudo first order reaction as the concentration of the water remains nearly constant during the course of the reaction. What is the value of K dash where rate is equal to K dash C H three C double C H three H two O. ये हम लोग पूरा क्वेश्चन दिया गया है, हमको खाली प्रूव करना है कि वो सूडो फर्स्ट ऑर्डर रिएक्शन है और के डैश की वैल्यू फाइंड करनी है, रेट दिया है। तो पहले तो वो जो दिया है वो आए, इसका रिएक्शन करेंगे C H three C double O C H three plus H two O gives out C H three C double O H और C H three O H. Ethanol और एसिटिक एसिड बनाएंगे तो rate is equal to K of C H three C double C H three H two O, तो rate R is equal to K zero C H three C double C H three. अब K zero is equal to K of H two O is equal to two point three zero three upon T log of R zero upon R T. ये फर्स्ट ऑर्डर रिएक्शन के लिए है, हमको प्रूव करना है वो सूडो फर्स्ट ऑर्डर है। तो at time equal to T, देखो एक ये समझ लो तो बाकी के चार आप खुद भी कर सकते हो। ये हमारा स्टैंडर्ड इक्वेशन है। अब हमको T is equal to thirty minute पे करेंगे, सिक्सटी पे करेंगे और नाइन्टी पे करेंगे, खाली आपको टाइम बदलना होगा। तो K zero is equal to two point three zero three, यहाँ पे टी की जगह पे thirty log of R zero zero point eight five, ये सब में सेम रहेगा, upon zero point eight zero zero four. तो इसको न्यूमेरिकली सॉल्व करेंगे तो आंसर आएगा two point zero four four, sorry two point zero zero four into ten S two minus three minute inverse, क्योंकि फर्स्ट ऑर्डर है इसलिए हमेशा टाइम में आएगा यूनिट। अब T is equal to thirty हो गया, T is equal to sixty minute के लिए same, K zero is equal to two point three zero three upon sixty log of zero point eight five upon zero point seven five three eight is equal to two into is equal to two point zero eight six into ten S two minus three minute inverse. अब number three, T is equal to ninety, तो नाइन्टी के लिए two point three zero three upon ninety log of zero point eight five upon zero point nine zero four six. अब T is equal to ninety, तो K zero is equal to two point three zero three upon ninety into log of zero point eight five upon zero point seven zero nine six is equal to two point zero zero four into ten S two minus three metre sorry minute inverse. अब हम तीनों का टोटल ले लेंगे, मतलब एवरेज ले लेंगे, डिवाइड बाई थ्री तीन है ना, two point zero zero four, two point zero eight six plus two point zero zero four upon three into ten S two minus three. तो K average is equal to Two point zero three one into ten to minus three minute inverse. अब K of H two is equal to two point zero three one into ten to minus three, तो K is equal to two point zero three one into ten to minus three upon fifty five, तो is equal to zero zero point zero three six nine three into ten to minus three is equal to three point six nine three into ten to minus four mole inverse litre minute inverse. ये हमारा फाइनल आंसर है। अब नंबर टेन, ये मेरा फेवरेट सम है, पहले से बोल रहा हूँ, मुझे बहुत मज़ा आएगा ये समझाने के लिए। Number ten, the rate constant of a reaction at five hundred kelvin and seven hundred kelvin are zero point two second inverse and zero point zero zero seven zero point zero seven second inverse respectively. Calculate the value of E A and A. तो K one, K one is equal to zero point zero two second inverse, K two is equal to zero point zero seven second inverse, T one is equal to five hundred kelvin, T two is equal to seven hundred kelvin. तो E A is equal to dash, A is equal to dash. ये काफ़ी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, थ्री या फोर मार्क में आने के चांस सबसे ज़्यादा है। लॉग, अब हमको हमारे स्टैंडर्ड फॉर्मूला log K K two upon K one is equal to E A upon two point three zero three R T two minus T one upon T one into T two. मैं फिर से रिपीट कर रहा हूँ कि आपने अगर वो physical chemistry in one shot वाला वीडियो नहीं देखा तो आप वो पहले जाके देखिए, बहुत इंपॉर्टेंट वीडियो है, आपको ट्वेंटी एटीन मिनट में पूरा हो जाएगा कॉन्सेप्ट क्लियर। और अगर आपको वीडियो अच्छा लगा है तो कमेंट भी ज़रूर कीजिए, उससे मुझे मोटिवेशन मिलता है, और शेयर भी कीजिए। अब यहाँ पे K two by K one, तो के टू हमको पता है जीरो पॉइंट जीरो सेवन और के वन है zero point zero two, therefore log of zero point zero seven upon zero point zero two is equal to E A upon two point three zero three into R. मेरा फिर से बोल रहा हूँ केमिकल काइनेटिक में एट पॉइंट थ्री वन फोर और सॉल्यूशन में zero point zero eight three one four into T two seven hundred minus five hundred upon seven hundred into five hundred. Therefore log three point five is equal to E A upon two point three zero three into eight point three one four into two hundred upon three five zero zero. तो E A is equal to zero point five four four one into two point three zero three into eight point three one four into three five zero zero upon two hundred. तो E A is equal to one point eight two three into ten to four joule per mole. E A is equal to eighteen point two three kilo joule per mole. Log, अब हमको पता है कि log K is equal to log A minus E A upon two point three zero three R. तो therefore log A is equal to log K plus E A upon two point three zero three R T. तो लॉग ऑफ के मतलब हमने फाइंड किया, मतलब सॉरी दिया गया है two into ten to minus two plus E A की value one eight two three zero upon two point three zero three R की value eight point three one four T five hundred, क्योंकि हमको फाइव हंड्रेड पे पूछा गया है। तो log ए की वैल्यू होगी minus two point three zero point three zero one zero plus one eight two three zero upon nine five seven three point five seven is equal to minus one point six nine seven plus one point nine zero four. तो log A is equal to zero point two zero five. तो A is equal to anti log of zero point twenty is equal to one point six zero three second inverse. ये फाइनल आंसर है। आपको वेरीफाई करना है तो एन सी आर टी बुक में पीछे दिए आंसर दिए, वहाँ से वेरीफाई कर सकते हैं। अब number eleven, the first order rate constant for the decomposition of ethyl iodide by the reaction C two H five gives us C2H4 plus HF at 600 Kelvin is 1.60 into 10 to minus 5 second inverse. Its energy of activation, मतलब activation energy is 209 kilojoule per mole. Calculate the rate constant of the reaction at 700 Kelvin. तो बोला गया है कि फर्स्ट ऑर्डर रिएक्शन है, ये रिएक्शन हमको पहले लिख देना है। Temperature T one is equal to six hundred, T two is equal to seven hundred, ऊपर ई ए भी दिया गया है और के भी दिया गया है। तो log K two by K one, हमको देखो के वन दिया है और के टू फाइंड करना है, तो वही हमारा स्टैंडर्ड फॉर्मूला। पहले तो K one is equal to one point six into ten S two minus five second inverse, T one is equal to six hundred kelvin, T two is equal to seven hundred kelvin, K K two is equal to dash, E A is equal to two zero nine kilo joule per mole is equal to two zero nine zero zero joule per mole. अब log K two by K one is equal to E A upon two point three zero three R T two minus T one. तो लॉग के टू के वन की वैल्यू है one point six into ten S two minus five is equal to two zero nine zero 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 upon two point three zero three into eight point three one four. T two है seven hundred minus four hundred upon T one into T two seven hundred into six hundred. तो log K two by upon one point six into ten S two minus five is equal to two point five nine eight. तो log K two by K one की मतलब log K two upon one point six into ten S two minus five is equal to two point five nine eight. तो K two upon one point six into ten S two minus five is equal to anti log of two point five nine eight. तो is equal to anti log आएगा क्योंकि लॉग को इस बाजू भेज देगा तो एंटी लॉग आ जाएगा ना। तो is equal to three point nine six three into ten S two two और is equal to K two is equal to three point nine six three into ten S two two into one point six into ten S two minus five. हमको के टू चाहिए ना, इसलिए नीचे एल आ नीचे डिनोमिनेटर को आर एच एस में मल्टीप्लाई कर दिया, तो K two is equal to six point three four into ten S two minus three second inverse. ये हमारा फाइनल आंसर है। अगर आपको कोई भी डाउट हो कोई भी समय तो प्लीज़ मुझे कमेंट करना, और आपका Whatsapp Group की लिंक भी नीचे दे दी है। और अगर चैनल पर नए हो तो Subscribe कर दीजिए और साथ ही साथ बेल नोटिफिकेशन ऑन कीजिए और अपने फ्रेंड के साथ शेयर कीजिए। Thank you.